एक निर्धन औरत एक साधु के पास गई। स्वामी जी, कोई ऐसा पवित्र मंत्र लिख दीजिए जिससे मेरे बच्चों का रात को भूख से रोना बंद हो जाए। साधु ने कुछ पल एकटक आकाश की ओर देखा, फिर अपनी कुटिया में अंदर गया और एक पीले कपड़े पर एक मंत्र लिखकर उसे ताबीज की तरह लपेट बांधकर उस महिला को दे दिया। साधु ने कहा, इस मंत्र को घर में उस जगह रखना जहां अपनी मेहनत की कमाई का धन रखती हो। महिला खुश होकर चली गई। ईश्वर कृपा से उस दिन उसके पति की आमदनी ठीक हुई और बच्चों को भोजन मिल गया। रात शांति से कट गई। अगले दिन भोर में ही उन्हें पैसों से भरी एक थैली घर के आंगन में मिली। थैली में धन के अलावा एक पर्चा भी निकला जिस पर लिखा था, कोई कारोबार कर लें। इस बात पर अमल करते हुए उस औरत के पति ने एक छोटी सी दुकान किराए पर ले ली और काम शुरू किया। धीरे धीरे कारोबार बढ़ा तो दुकानें भी बढ़ती गईं, जैसे पैसों की बारिश सी होने लगी। पति की कमाई तिजोरी में रखते समय एक दिन उस महिला की नजर उस मंत्र लिखे कपड़े पर पड़ी। न जाने साधु महाराज ने ऐसा कौन सा मंत्र लिखा था कि हमारी सारी तंगी दूर हो गई। सोचते सोचते उसने वह मंत्र वाला कपड़ा खोल डाला, जिस लिखा था कि जब पैसों की तंगी समाप्त हो जाए तो सारा पैसा तिजोरी में छिपाने की बजाय कुछ पैसे ऐसे घर में डाल देना जहां से रात को बच्चों के रोने की आवाजें आती हों।